अन्मूल वचन अखिल भारतिय संत्मत सत्संकि संस्थापक और ग्रहिस्ट में आनंद योग के चनक परम संत महात्मा परम पूज श्री यश्पाल जी महाराज अर्थात परम पूज भाई सहाप जीत्वारा प्रितिपादत इन अन्मूल वचनों का पालन करना अति आवश्यक है यह वचन हमारी ग्रहिस्ट आध्यात्मिक साधना के लिए मूल भूत सिद्धान्त हैं जो इस प्रकार है हम दुनिया की हर चीज की कीमत आगते हैं अपने मानव जीवन की कीमत भी जाने वह परमात्मा की प्राप्ति हे तु साधना करें मनुश्य योनी एक उपहार है इसलिए परमात्मा को धन्यवाद देते हुए आधा घंटा प्राताहकाल आधा घंटा सायंकाल पूजा अवश्य करें सत्संग सत्नाम वह सद्गुरु को प्राथ मिक्ता देते हुए इसी के आधार पर ध्यान योगा भ्यास अवश्य करें वह ग्रहस्त की कारियों को परमात्मा का कारिश समझ कर उसी की याद में संपन्द करें हर समय ये ध्यान रहे कि गुरु कृपाद्वारा परमात्मा की पवुत्र सत्ता का हमारी आत्मा में वास है अतहे मन में निरंतर अपने इश्ट देव का जाप करें मान सम्मान की इच्छा ना करें वा अपमान से दुखी ना हो परमात्मा की अतरिक किसी और का भय ना करें दोसरों की बुराई न करें न सुने सत्य वा मधुर बोलें अश्नील शब्द मुह से ना निकाले सभी से नम्रता पूर्ण वा सुन्दर व्योहार करें धर्म पत्मी के अतरिक्त अपने से बड़ी से माता जैसा बराबर की से बेहन जैसा वा छोटी से पुत्री जैसा व्योहार करें सांसारिक जीवन यापन की आवश्यक्ताएं अंतहीन है इसलिए अधिक से अधिक समय सत्संग में वधन परुपकार में खर्च करें याद रखें ना इस्त्री माया है ना धंदौलत ना ही परिवार माया वह है जो हिर्दे को परमात्मा से तूर हटा दे अतहा निरंतर्च सत्संग और सद्गुरु की शरण में रहने का प्रयास करें भोजन अपने इश्ट को अरपन कर प्रसाद रूप में परमात्मा की याद में करें रात्री में सोने से पहले अच्छे बुरे कारियों का आत्म निरिक्षन कर उसका समचित पश्चाताप करते हुए ध्यान करें वह प्रभो की गहरी याद में ही विश्राम करें परमात्मा तू ही है तेरी एक्षा पूर्ण हो जैसातुरुदेव जैपद सरणं स्रेय शरूप चरणों सरणं जैसातुरुदेव जैपद सरणं स्रेय शरूप चरणों सरणं अगर एक राजब्रमग्यानी हो सकता है हमाएप तो जिम्मेदारिया कुछ है ही नहीं हम क्यों नहीं हो सकते हैं हम भी हो सकते हैं तो यह रास्ता पहुत पराना है जो मैं आपके सामने रखने हुआ कुछ से कहते इतीमा चीज्ब बढ़ाते अपने जिन्दगी में घटाते नहीं है नहीं और वाटाते क्या है परमात्मा करना एंदर आ जाए तो अपने अप कम्यों को दूर करती चलिया तिया अंधेरे अपने अपने दूर उते चलिया लाइट जा प्रकाश है प्रमात्मा का को अंधेरा नहीं है किसी आदधने लाइट आई अंधेरा गया गया वैल मीक महरीशी उल्टा नम जब ते बैरिशी हो गये और इतने बड़े महरीशी हुए रहाइन अधने लिखती घटना बात में घटी लिख दिया ऐसा ऐसा होगा वैसा वैसा हुआ कि इस जीवन में परिवर्टन आने के पाद कितना बड़ा अंतरा आता है या आप कंपेर कीजिए पहने की जिन्दगी में और उसके बाद की जिन्दगी में टोटल चेंज तो क्या है उसके जीवन में परिवर्टन आया और उल्टा नाम जबते जबते भगवान का नाम लेते रेते इतना उच्छे महरीशी हुए कि रमायन पहले लगती घटना बात में घटे अगर सच्छे हिर्दे से तो छोड़ना कुछ नहीं है आज की तारी जो आज आपकी जिन्दगी है जैसी भी है उसमें एक चीज़ बढ़ाई है बस अब वो क्या है इस रास्ते पे चलने वारे जो हमारे से सद्गुरु हुए एक के पीछे एक परमात्मा को पाने के लिए जीवन मुक्तवस्था प्राप्त कर देंगे तक्ष जीवन उठाए जिन्दगी बड़ी कठोट सी उन्हों की और रहते हुए बड़ी कठनाईयों में स्मिध्या उपना केवन में प्राक्त किया बलकि हमारे लिए कुछ गुर छोड़ गए अगर इन गुरों को अपनाए तो हमारा रास्ता बहुत असानी से बहुत है कुछ नहीं करना कोई तप नहीं कोई कुछ नहीं बड़े प्यार से बैटे हैं घर के अंदार कोई रिस्टिक्शन नहीं किसी लिए चीज़ के एड़ करनी है चीज़ बस जीवन मुत्तवस्ता प्राप्त किये प्राणी में दो बात विशेश पैदा हो जाती है पहली निरंतर परमात्मा किया चौबीस घंटे परमात्मा किया चलते फिरते खाते पीते सोते जाते हैं दूसरा कर्म जो है निश्काम कर्म हो जाते हैं कि मैंने नहीं किया मेरे परमात्मा नहीं किया मैंने नहीं जो करता है वो करता है मेरे वो मानक बनाता है करा दिरता है इगो काम, क्रोत, दोब्व, और एंकार, बहुत बड़ा द्श्मन हैं एंकार, तो क्या है, ये दो बाते हैं, उसे इस्थित्र प्रिक कहिए, जीवन मुद्द कहिए, पैदा हो जाती है, अब देखना ये है, कि इसी दुनिया में रहते हुए, इसी संसार में रहते हुए, को स अब क्या है हमारे सद्गुरों ने इन संथों ने जिनों ने जीवन काल में जीवन मुक्तवस्ता प्राज़वी हमारी ले रही घुर छोड़ गये अगर इन गुरों को बच्चों को दिक्कत नहीं आती किसी काम को करने के लिए तो क्या है इन संत महात्मों ने इस सारे साधन को 24 घंटे को तीन भागों में डिवाइट किया साधन का पहला स्टेप पूरा करने से 8 घंटे का ध्यान आपका अपना हो जाएगा यहाँ 8 घंटे साधन का दूसरा स्टेप पूरा करने से 16 घंटे आपके अपने हो जाएगा और साधन का तीसरा स्टेप पूरा कर लेने से जो 20 घंटे परमात्म की याद बनी रहेगी जिससे काम आज कर रहे हैं इसे सुन्दर काम होते रहेगे ते की का यह हाथ पर काम करें दिल परमात्म की यहाद में लगा रहेगे और जब आध्मी कंप्यूटर बना सकता है तो तो करी ओषिंग 2022 कंप्यूटर के अंदर कितने सारे फंक्शन होते हैं हम इह करते हैं उसको जह इतनी व si आप अपने दिमाग से कंट्रोल कर सकते हैं, तो दो फुंक्शन तो बड़े अराम से कंट्रोल किये जा सकते हैं, मेरे हिसाब से कोई दिक्कत नहीं है, अब क्या है, साधन का दूसरा स्टैप पूरा कर लेने से 16 गंटे आपके अपने हो जाएंगे, साधन का तीसा स्टैप कर अपने पूरा कर लेने से कुछ नहीं करते हैं, एक्टिविचन चलता रहेगा, हाथ काम करते रहेंगे, उसका अनम देते रहे हैं, अब क्या है, इन संतों ने पहली बात ये बताई, कि परमात्मा ने असीम दिया करपा करकर हमको मनिश्योनी प्रदान की है, कि ये उसकी दियान, मनिश्योनी में विवेक बुद्धी है, कर्म करने की स्वादीन था है, 84 लाख यूनिया, भोग यूनिया है, परमात्मा ने बड़ा दिया चरपा करकर हमको मनिश्योनी प्रदान की है, और ईश्योनी मौका दिया है, इस अफसर का में पूरा पूरा ला आए बड़े भाग्य मानुष्तन पावा, सुर्दुर लख्स अब ग्रंतन गावा, साधन धाम मूक्ष कुरदारा, पाए न जहीं पर लोक सवारा, तिका है, मनुष्य कैसी यूनिया है, जो बड़े भाग से बिलती है, कि इतने जन्मों के संचिस संसकार हमारे पास है, जो हमने इस जलम में मनुष्योनियम को मिलिया, बहुत आराभ, क्यादी हम चाहें, क्योंकि कर्म करने का अधिकार है, स्वाधीनता है, अगर हम चाहें प्रत्शिलों, तो अस्परम्पिता प्रमात्मों को प्राप्श कर सकते हैं, बड़े अराम से, बड़े अराम से किया है, य तो देवता भी इस योनी के लिए तरस्कते हैं, ऐसा अफसर इश्वर ने हमें दिया, हमें इसका पूरा-पूरा डाब उठाना चाहिए, जितने संत्मात्मा हुए, जितने पंथ हुए, सब ने इस मनुष्योनिय की भूरी-भूरी प्रसंसा की है, कबीर दास जिना कहा है, यहा कि कबिणा हर्की वक्तिगर, उस भारपार निभ्य भाई क्या आइना की मौच, यह मालड ज़रों की मौच है साथी, करो मौच कहा से आते है, बार से नहीं आती है, यह आत्म 스브 क्योंच कि सिखता है, कि हम बयठे है हमारा शरीर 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 नहीं है, यह तो इस तूल शेरी रहे जिसमें हाथ हैं कान हैं नाक है पैर हैं पहला शेरी रहे हम इसी की सेवा करते हैं इसी को बनाते हैं इसी को पालते हैं पहला शेरी रहमाने शोचिए एनलाइस कर दिये कि हम किस चीज के बने हैं हमारा क्या अस्तित्व है किसी ने ऐसी पूछा कि साब जी मौत में और सोने में क्या डिफरेंस है बना को हीरलाइन डिफरेंस है और चीदों में रात को सोई पर मात में उठा दिया तो जिंदगी है ना उताये तो तो ऐसा सुन्दर इसे वाकि गुरुदेव कहा करते थे कि विशय वासना के अनंदी, मिथ्या जरम विगार, माना चनम गरीब ने फिर फिर कर ले हदिसों प्यार, बहुत बड़े रहस से इसके अंदर किसी और चीज़ से आप अनंद की प्राप्ति करने की कोशिश करेंगे, उसका एंटी इफेक्ट आपके बॉटी पर पढ़ेगा, अगर परमात्म से प्यार करके उसका अनंद देने की कोशिश करेंगे, तो यह बर्सा चला जागा, घटेगा, दू चीज़ घटती है अनंद, यह चीज़ बढ़ती है, तो हमें बताया गया कि ऐसा चाहिए आप ग्रस्तियों से न्यासी आपको आदा गंटा सुबह संद्या बंदना और आदा गंटा साइकल संद्या बंदना अविश करनी चाहिए, किसी भी धर्म का मानने वालों, यह अराद है, अराद ना करनी चाहि यह सबको आदा गंटा, परमात्मा ने इतना सुन्दा शरीड दिया और बहुत कुछ दिया, क्या है कि दो समय निश्चित कर दिये, 99% लोग परमात्मा को मानते हैं और अपने किसे ना किसी धंग से परमात्मा की पूजा करते हैं, बहुत लोग आदे से घंटे जादा भी कम लोगोंगे, जो कहेंगे कि लाब हुआ हम तो कुछ इंटर्नल फायदा, तो क्या है, चार बात बताने के खामुश हो जाते हैं, पहली बात जी हमारे घर में मंदिर है, हमारे दादा जी पूजा करते हैं, पूरत उनकी रख्की हुई है, हमारे पिता जी भी करते हैं, दे यह कहेंगे हुआ अंतरिक फाइदा इन संतों ने का कि एक ऐसा तरीका आपके सामने रखते हैं गर इस तरीके से पुझा करेंगे तो आपको वाकिन में फायदा होगा इंटरनल लाग, आंत्रिक लाग, और ऐसा तरीका बताया है कि जिसे हर कोई अपना सके, किसी भी मजभ का मानने वालो, किसी भी धर्म का अन्याई हो, अपने धर्म के मत पर चलते भी कर सके, वो तरीका बताया गया, जो मैं आपके सामने ड़्ट हूँ, ऐसी बात है, कि संसार म केटेगरी बनी हुई है, अनकरा, जो साकार पुझा रही है, वो प्रमात्मा की मूर्ति को मानता है, तेरा आकार नहीं मानता है, कि प्रमात्मा कोई आकारी नहीं है, जो प्रमात्मा की मूर्ति मानते हैं, उनके लिए क्या है, और इसमें वाद भी बाद भी होते हो, जगड भी होते हैं वो कहता है वो कहते हैं नहीं है वो कहते हैं लेकिन सब होते हुए दौनों कायम है क्योंकि मनुष्का सवावी कुछ ऐसा है किसी को चेरे से प्यार होता है किसी को शक्ल से प्यार होता है किसी को मूरती से प्यार होता है किसी को मूरत से प्यार होता है तो शकार और जम्हुरत मूरती से प्यार नहीं तो निराख्रकत इन संतौर ने दौनों के लिए रास्त है जो साकार पुजारी रहे इमें बढ़े confusion में सारे, बहुत confusion में रहते हैं, अकशendesरआ पूछी जाते हैं, कि बहुत confusion किसी ने कहा दिया अशिव जी गो मांको उसके बाद कहा दिया कि अलुमान जी को मांको इूसके बाद निऊ नती हूं बेजशनी दे पर जल चड़ादू हम सब करते हैं है है सब कुछ करते हैं अभी पीछे कहां पुगुराम था, कोई एक साब प्रोफेसर साब खड़े हो गए, कि जी सेट ठीक नहीं हो, तो कहार हनमान जी को मान लो, हनमान जी को मानते हो नहीं ठीक होई, तो कह दिया कि इराम जी को मान लो, मैं भूम ही रहूं, अठारा साल से बराबर एक दुसरे की चीजों को मानते हो गए, मैंने का, आप अपने दिल की बात मानों, कि आपके दिल में क्या है, उसको मान के चलिए, तो अब क्या है कि डॉलों के लिए रास्ता है, एक इस्ट का निश्चित करना बहुत ज़रूरी है, परमात्मा की वो हूरत जो आपको सबसे अच्छी लग कि सबसे यदा प्यारी लगती है, जिसमें घुरत में, जिसमें भगवान के सबसे हूची वहामना डाल सकते हैं, उसको मानियागए। किसी की बात सुनने की जरूत नहीं है, किसी एपाद जाने की जरूत नहीं है, आपकी आत्मा आपका सबसे बड़ा गुरूब है, अगर वो कहता है शिव को मानते हैं, शिव को मानिये हैं, कहता है राम को मानिये हैं, तो राम को मानिये हैं, एक, एक इस्ट के उपासना, डिफ यह उसे माने, उसे अपना इस्ट माने, उसी की पुजा करें, उसी का ध्यान करें, उसी को याद करें, उसको कभी बदले नहीं, ऐसा नहीं कि आज आप राम की पुजा करें, करकिश्की पर सुमा की, उसके बाद शिव की, कि आज हर्मान जी का प्रत है, आज दस्पतिवार है आज चनिवार है आज शुकरवार है तरीके से लगे हुग है क्या है अगर रोज गोज बदलेंगे तो इसका विशेश लाफ आपको मालूम नहीं होगा तरसल में पूजा का जो मक्सद है वो एक चित की एक आकरता प्रावत करता है concentration of mind यह प्रावत करता है और उससे उपर उठे तो मैं यह कहूँगा कि चित की वृतियों का निरोध प्रावत करता है विदाउट धॉट्ट स्टाइज आगो जब ही हो सकता है जब आपका एकस अ कि रिफ्रेंट होगा तो नहीं होगा 577 महिए बता फिक बजन के अंदर बह prof ईक एक गंटा ओफने बजन किया तो थोड़े टेम तो आपका मन बजन में लगा रहता है। बजन में लगा हुआ है। जवान सुक गई है, गला सुक गया, मन के अंदर चल रहा है ना। इंटरनल चुरू हो गया। एक्सटरनल अब कुछ नहीं है। जब तक बोल रहे हैं तब तक एक्सटरनल है। और जहां आपको ये सारी चीज़े मालू हुए इंटरनल चुरू हो गया। उसी की जरूरत है आज की तारीक में और फिर चीज़े जरूरत है नहीं है। इस इस स्टेज अपुजा जिसे हम बोलते हैं मांसिक, मंद से जाप करना। इस मांसिक जाप करना। बोल रहे हैं शारीक जाप हो गया। जैसे ही सारी चीज़े खतम होई एक्सटरनल मांसिक शुरू हो गया। और जब तक चलेगा जब तक आपके भजन चलते होंगे। यह है। तो क्या हुआ। एक ही पूजा कैसे करें कुला कुशाय कंबल का असन हो धूब दीब जलाएं। बड़े प्यार से बैठें। सुख असन से। और जो आपने इस चुनाएं। इसके वाज़ मैसूस करें कि इस ते सही शरीर हमारे सामने विद्धांब दीब थाूजा। प्रएप्यार से आन्थ मीची है। प्रेप्यार से इस प्रेबड़ी आके हैं। जैसे एक पिंटर बनाता है अगर उसको कहो कि शिप बगवान की बनाद बनादो। तो पहले भाई थौट ख्याल में बना देगा जहां कहेंगे महां आपको कार देगा इसी प्रकार आप भी अपने इस्ट की मुरत अपने सामने बनाए बड़ी बड़ी आंके हैं कोल चेहरा है जटाएं सर्फों की माना साफ सफाई से बैठें रात्री के वस्त बदलकर बैठें कर इश्णान नहीं कर सकते तो कोई बात नहीं बहुत टाइप यह होता है कि हमने इश्णान लेकिया फूजा चूट गए ध्यान योग के कारिकरम आनन्द योग से निशुल्क जुड़ने के लिए संपर्क करें 9810-239-677